हेलो दोस्तों आरेचे मश्रूम स्पॉन लैब एंड ट्रेनिंग सेंटर के यूट्यूब चैनल पे आप लोगों को स्वागत है दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कि धिंगरी आउश्टर मश्रूम की खेती मातराब 270 रुपए में स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों आज आप लोगों की हम बात करेंगे कि कैसे 270 रुपए लागा के आप धिंगरी आउश्टर मश्रूम की खेती की सुरूआत अपने घर से कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इसी टॉपिक पर और वीडियो को स्टार्ट करते हैं जहां दोस्तों मातर आपका 10 किलो भूसा लगने वाला है और बीच जो उसमें पढ़ेगा वो आपका 1 किलो लगेगा तो भूसा जो है आपका 100 रुपए का भूसा हो गया बीच जो होगा वो आपका 110 रुपए का हो गया पॉलेथिन जो होंगी वो आपके 6 पॉलेथिन लगेंगी जिसमें आपका 10 किलो भूसा अराम से आ जाएगा जो कि 30 रुपए की पॉलेथिन होगी बवस्टीन और जो फॉलेथिन जो कि हम लोग भूसे के सुधी करण के लिए उसमें डालते हैं जिसमें भूसा भी होते हैं तो बवस्टीन आपके 10 ग्राम पढ़ने वाली है 10 रुपए की जो की हो गई और फॉलेथिन जो पढ़ेगी वो आपकी 125 है मिल पढ़ेगी जो की दो मेरा वीडियो को बनाने का मकज़त एक ही था कि आप और 1 किलो इक बीच लगाने में जो आपका जितना भी जो टोटल खर्चा आएगा वो मैने आपको आज बताया है कि ये 270 रुपए आने वाला है और अब आपको कैसे करना है किस तरह से करना है कैसे इसकी खेती करी जाएगी क्या-क्या प्रॉसेस है दोस्तों ये मैंने आपने एक वीडियो बनाई हुई है पूरी सेपरेट वीडियो है ओश्टर मश्रूम लगाने की जो विधी है उसमें पूरा सब कुछ बताया गया है वो आप वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल के वीडि किलो 15 किलो बीच उस हिसाब से आप भूसे को बढ़ते जाएए मान लीजा आप अगर दो किलो बीच ले रहे है तो आपका 20 किलो बूसा हो जाएगा दोस्तों ठीक है मैंने आपको एक किलो बीच की सारी इंफॉर्मेशन दे दिये तो आज की इस वीडियो में बस बस दो इत सकते हैं दोस्तों आपको सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी तो आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद